सबसे पहले हम पकौड़े के लिए स्टफिंग बनाएंगे तो आधा छोटा चम्मच तेल को गरम करेंगे, उसमें तड़का लगाने के लिए आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे और इसे अच्छे से पक जाने देंगे। इसके बाद आधा छोटा चम्मच अजवाइन डालेंगे और इसे भी बढ़िया से पक जाने देंगे। साथ ही साथ आधा छोटा चम्मच सौंफ डालेंगे और तड़के को बढ़िया तरीके से पकने देंगे। उसके बाद कुछ करी लीव्स लेंगे और इसे हाथों से छोटे-छोटे पीस में कट करके डाल देंगे। आप यहाँ पर ड्राई या फ्रेश कोई भी करी लीव्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद चार मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए थे मैंने, उसे अच्छे से ग्रेट कर लिया है। आप चाहें तो इसे मैश करके भी यूज़ कर सकते हैं। ग्रेट करके ऐड करेंगे तो इसमें कोई बड़े पीस नहीं रहेंगे, जिससे पकौड़े बनाने में हमें आसानी होगी। उसके बाद आलू को हम तड़के में अच्छे से मिक्स कर देंगे। स्टफिंग बनाते समय आप गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखें। सूखे मसालों में आधा छोटा चम्मच हल्दी powder, one teaspoon coriander powder यानी धनिया पाउडर डालेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट ऐड करेंगे। एक चुटकी काली मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर तीखे खाने के हिसाब से ऐड करेंगे। थोड़ा सा गरम मसाला या आप इसके जगह चाट मसाला ऐड कर सकते हैं। अमचूर पाउडर ऐड करेंगे और मसालों को स्टफिंग के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप मसालों की क्वांटिटी को अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं। मसालों को मिक्स करने के बाद गैस की फ्लेम को हाई करेंगे और स्टफिंग को दो से तीन मिनट तक हाई फ्लेम में अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। लास्ट में one four teaspoon ginger garlic paste add करेंगे और इसे भी स्टफिंग के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। जिंजर गार्लिक पेस्ट से स्टफिंग में बहुत ही बढ़िया सी खुशबू ऐड होती है, साथ ही साथ इसका टेस्ट भी इन्हेंस होता है। तो स्टफिंग हमारी रेडी हो चुकी है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। स्टफिंग को हमें अच्छे से ठंडा करना है तो इसे अच्छे से फैला देते हैं और ठंडा होने देते हैं। अब हम बनाएंगे पकौड़े के लिए बैटर। तो उसके लिए एक कप बेसन लेंगे, उसमें आधा छोटा चम्मच या टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और आधा छोटा चम्मच ही अजवाइन डाल देंगे। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टू टीस्पून चावल का आटा। चावल का आटा ऐड करने से क्या होता है दोस्तों, पकौड़े बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं और तलते टाइम ये ज़्यादा ऑयल भी एब्जॉर्ब नहीं करते हैं। साथ ही साथ बेसन खाने से अक्सर लोगों को एसिडिटी की प्रॉब्लम होती है, तो आप इसमें अजवाइन ऐड ज़रूर करें, इससे एसिडिटी की प्रॉब्लम नहीं होती और पकौड़े ईजिली डाइजेस्ट भी हो जाते हैं। इसके बाद थोड़ा-थोड़ा करके हम पानी ऐड करेंगे और बेसन को अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। ध्यान रखें एक साथ पूरे पानी को ऐड कभी ना करें, ऐसा करने से बैटर गीला हो सकता है। पानी को थोड़ा-थोड़ा ऐड करते जाएं और इसे मिक्स करते जाएं। नॉर्मल पकौड़े का बैटर थोड़ा हम पतला रखते हैं, पर जब भरवा टमाटर के पकौड़े हमें बनाने होते हैं तो इसे हमें थोड़ा सा थिक ही रखना होता है, यानी बहुत ज़्यादा इसे पतला नहीं रखेंगे, थोड़ा सा गाढ़ा ही रखेंगे। तो मैं इसे हाथों से अच्छे से बीट कर ले रही हूँ, जिससे बेसन अच्छे से फूल जाएगा।
तो ये इसकी कंसिस्टेंसी आप देख पा रहे होंगे, इसे मैंने बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखा है। अब हम इस बैटर को साइड में रख देते हैं दस मिनट के लिए, जिससे बेसन अच्छे से फूल जाएगा। तब तक हम बाकी तैयारी करेंगे। अब हमें पकौड़े बनाने के लिए टमाटर को रेडी करना है तो उसके लिए चार मीडियम साइज़ के पके हुए टमाटर लेंगे। अच्छे से धुल लीजिए, इसके पानी को बढ़िया तरीके से सुखा लीजिए। उसके बाद इसके टिप को इस तरीके से कट करने के बाद इसके सीड्स यानी बीज और पल्प को हमें अच्छे से निकाल देना है। ऐसा करने से टमाटर के अंदर प्रॉपर स्पेस बन जाएगा, जिससे हम इसमें स्टफिंग फिल कर पाएंगे। तो आप इसके पल्प को निकालने के लिए नाइफ़ या स्पून की हेल्प ले सकते हैं, जिससे इसका पल्प आसानी से निकल जाएगा। वैसे तो दोस्तों आपने आलू, प्याज, मिर्च, पालक या और भी तरह के पकौड़े ज़रूर खाए होंगे, पर एक बार इस तरीके से भरवा टमाटर के पकौड़े बनाकर ज़रूर खाइएगा। घर में बच्चे या बड़े कोई भी हों, उन्हें बहुत पसंद आएगा। अगर आप इसे स्टेप वाइज स्टेप इसकी तैयारी करते हैं तो इसे बनाना भी आसान हो जाता है, साथ ही साथ बढ़िया और टेस्टी और क्रिस्पी पकौड़े बनकर रेडी होते हैं। तो एक टमाटर के अंदर तो मैंने स्पेस बना लिया है, बाकी टमाटर में भी ऐसे ही हम कर लेते हैं। अंदर हमें प्रॉपर स्पेस बनाना है, पर ध्यान रखें टमाटर को बहुत ज़्यादा हमें नाइफ़ से पुल नहीं करना है जिससे ये कट जाए या नीचे तरफ से फट जाए, ऐसा हमें बिल्कुल नहीं करना है। तो एक टमाटर खाली हो चुका है, बाकी टमाटर भी रेडी हो चुके हैं। चलिए अब स्टफिंग को चेक कर लेते हैं। इसके पहले थोड़ा-थोड़ा मैं इसमें चिली सॉस ऐड कर रही हूँ। ये ऐड करना दोस्तों बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसके जगह टोमेटो सॉस या रेड चिली सॉस भी ऐड कर सकते हैं। और अगर आप सॉस ऐड नहीं करना चाहते हैं तो नॉर्मल जो हम हरी चटनी बनाते हैं ना, धनिया, हरी मिर्च, नींबू, नमक, मिर्च वगैरह ऐड करके वो बना लीजिए। पर ध्यान रखिए चटनी बहुत ज़्यादा पतली ना हो। और इसी तरीके से टमाटर के अंदर डालने के बाद उसे थोड़ा सा फैला दीजिए। चटनी या सॉस ऐड करने से क्या होता है दोस्तों, बाद में इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। अगर आप इस पकौड़े को बिना चटनी या सॉस के खाएंगे ना तो भी ये बहुत ही बढ़िया लगेगी। तो चटनी को थोड़ा सा फिंगर की हेल्प से आप अंदर फैला लीजिए। उसके बाद स्टफिंग को हम फिल कर देंगे। स्टफिंग जब पूरी तरीके से ठंडी हो जाए तभी आप पकौड़े के अंदर इसे फिल करें और जितनी स्टफिंग आ जाए फिल कर दीजिए, पर बहुत ज़्यादा ओवर फिलिंग ना करें। तो आप देख पा रहे होंगे बढ़िया तरीके से इस तरीके से हमें स्टफिंग को फिल कर देना है और ये स्टफ टमाटो हमारे बनकर रेडी हो जाएंगे। इसके बाद हम इसमें बेसन की कोटिंग करेंगे। इन पकौड़ों को दोस्तों एक बार आप ट्राई ज़रूर करिएगा, उसके बाद बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसे लगी। नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करिएगा। और पहली बार अगर आज आप मेरे चैनल पे वीडियो देख रहे हैं तो इसको लाइक ज़रूर करिएगा अगर आपको रेसिपी पसंद आए। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो भरवा टमाटर हमारे रेडी हो चुके हैं। इसके बाद हम बैटर में वन फोर टी स्पून या एक चुटकी के करीब खाने वाला सोडा ऐड करेंगे। साथ ही साथ इसमें वन टेबल स्पून हम ऑयल ऐड करेंगे। पर आपने देखा होगा कढ़ाई में जब ऑयल गर्म हो गया है उसके बाद ही मैंने ऐड किया है। ठंडा ऑयल बिल्कुल भी ना ऐड करें। गरम तेल ऐड करने से पकौड़े हमारे ओवर क्रिस्पी यानी बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। तेल और सोडा को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप खाने वाले सोडा की जगह एक चुटकी इनो भी ऐड कर सकते हैं।
उसके बाद हम टमाटर के ऊपर अच्छे से कोटिंग करेंगे, क्योंकि बैटर हमारा बहुत ज़्यादा पतला नहीं है तो कोटिंग ईजिली हो जाएगी। बेसन की कोटिंग करने से पहले ही आप गैस पे तेल को गर्म होने के लिए रख दीजिए और इसके बाद इसे गर्म तेल में फ्राई होने के लिए छोड़ दीजिए। तेल के गर्म हो जाने के बाद गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखिए, हाई फ्लेम में इन पकौड़ों को फ्राई ना करें। और जैसे ही एक तरफ इनका कलर बढ़िया आ जाए उसके बाद अलटते पलटते हुए गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। बीच बीच में इसे पलटते रहेंगे और गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे। तो हमारे बढ़िया से पकौड़े बनकर रेडी हो चुके हैं। इनमें कलर भी अच्छा आ चुका है। अब हम इन्हें कढ़ाई के बाहर निकाल लेंगे। तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा ऑयल को हम कढ़ाई पे ही छोड़ देते हैं। उसके बाद इसे किचन टॉवल पे निकाल लेंगे, जिससे इनका एक्स्ट्रा ऑयल भी टॉवल पे एब्जॉर्व हो जाए। दो पकौड़े हमारे रेडी हो चुके हैं। देख पा रहे होंगे आप कितना बढ़िया सा इसमें कलर आया है और देखने से ही पता चल रहा है पकौड़े हमारे बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं। बाकी पकौड़े भी इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। दोस्तों, आज आपने देखा होगा कि मैंने इसमें थोड़ा सा गरम तेल और चावल का आटा मिक्स किया था। आप कोई भी पकौड़े बनाए ना तो आप ये तरीका अपना सकते हैं। दोनों ही चीज़ें ऐड करके पकौड़े एक बार बनाकर ज़रूर देखें, आपके पकौड़े बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे और ऑयल भी ज़्यादा एब्जॉर्ब नहीं करेंगे। तो हमारे पकौड़े बनकर रेडी हो चुके हैं। अब इन्हें गर्मा गर्म आप सर्व कर सकते हैं। सर्व करने के लिए आप चटनी या सॉस का यूज़ कर सकते हैं। तो रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, टेस्ट द फ्लेवर को सब्सक्राइब ज़रूर करें।